नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन बंसल, वास्तु कंसल्टेंट। आज मैं आपको अपनी वीडियो के माध्यम से ऑटो पार्ट्स बनाने की फैक्ट्री के सेटअप के बारे में बताना चाहूँगा कि वास्तुशास्त्र के अनुसार आप किस प्रकार से अपनी ऑटो पार्ट्स बनाने की फैक्ट्री लगा सकते हैं। आपकी अपनी फैक्ट्री लगी हुई है और आपका काम अच्छा नहीं चल रहा तो भी आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। आप अपनी नई फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं तो भी मेरी ये वीडियो आपके लिए ज़रूर काम आएगी। और आप अपनी फैक्ट्री को रेनोवेट करने जा रहे हैं या आपका काम अच्छा नहीं चल रहा तो भी आप मेरी इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आज जो मैं सेटअप बताने जा रहा हूँ वो है Souh facing factory. वास्तुशास्त्र के अनुसार Souh facing factory हमें किस प्रकार से लगानी चाहिए। सबसे पहले तो Souh facing यदि आपकी कोई फैक्ट्री है या कोई जगह है उसके अंदर फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं तो उसमें सबसे पहले जो आपकी सड़क है, सड़क के लेवल से प्लॉट का लेवल हमेशा ही ऊंचा होना चाहिए। यानी जो फैक्ट्री आप लगाने जा रहे हैं उस फैक्ट्री का लेवल आपके रोड के लेवल से ऊंचा होना ही चाहिए। गड्ढे में बनी हुई फैक्ट्री कभी भी नहीं चलती, वो हमेशा ही देर सवेर तकलीफ देती है और देखने में आता है कि वो फैक्ट्री देर सवेर बंद होने की कगार पर भी आकर खड़ी हो जाती है। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखें, जब भी कोई भी फैक्ट्री नहीं लगाते हैं या कंस्ट्रक्शन करते हैं तो हमेशा ही रोड लेवल से ऊंची आपकी बिल्डिंग होनी चाहिए, यानी फ्लोर लेवल हमेशा ही ऊंचा होना चाहिए। आपकी अपनी फैक्ट्री Souh facing है या Souh facing factory लगाने जा रहे हैं तो उसके अंदर जो मेन गेट आना चाहिए वो मेन गेट South-East में, साउथ की दीवार पर बड़ा गेट आए, उसी के साथ में आप अपना छोटा गेट लगाएं। यहाँ पर आपने अपना बड़ा गेट लगाना है और यहाँ पर आपने अपना छोटा गेट लगाना है। इसी के साथ में आप अपना यहाँ पर गार्ड रूम बनाएं। गार्ड रूम के साथ आप अपना मीटर रूम बनाएं। मीटर रूम के साथ में आप अपना ट्रांसफार्मर लगाएं। ट्रांसफार्मर के साथ में आप अपना जनरेटर लगाएं। एक जनरेटर लगाना है तो एक लगाएं, दो लगाने हैं तो दो लगाएं, क्योंकि आपका ऑटो पार्ट्स बनाने का काम है तो आपके यहाँ एयर कंप्रेशर भी लगते हैं, क्योंकि सीएनसी मशीनें चलती है और सीएनसी मशीनों में एयर कंप्रेशर भी चाहिए होते हैं, तो वो एयर कंप्रेशर भी आप अपनी इस जोन में लगा सकते हैं। साउथ वेस्ट के एरिया में आप अपना स्टोर बनाएं, तो ऐसे साउथ वेस्ट कॉर्नर से गेट तक आपका ये हिस्सा कवर हो जाता है। यहाँ का फ्लोर लेवल हमेशा ही ऊंचा रखना चाहिए। अब इसी के साथ आपको अपने यहाँ पर बोरवेल समरसिबल कहाँ लगानी चाहिए। बोरवेल या समरसिबल आपने नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट के भाग में यहाँ पर बोरवेल या समरसिबल लगाना चाहिए और यहीं पर पानी का अंडरग्राउंड टैंक बनाना चाहिए। इसी के साथ फायर के लिए भी वाटर टैंक जो बनाना है वो भी आप नॉर्थ सेंटर से नॉर्थ ईस्ट की ओर जरूर बनाएं। रेन वाटर हार्वेस्टिंग टैंक आपको ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में इस जोन में बनाना चाहिए। ये तो सेटअप हो गया आपका इस प्रकार से। फर्श की ढलान जो करनी है वो साउथ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ ईस्ट की ओर करनी चाहिए।
आपको अपनी जो बिल्डिंग बनानी है वो बिल्डिंग आपने वेस्ट की दीवार पर बनानी है। जो आपने आप देख रहे हैं मैप में, ये जो आउटलाइन है, जो ये एक बॉक्स है, ये बॉक्स आपका बनी हुई बिल्डिंग है जिसके अंदर मशीनें भी लगेंगी और ऑफिस सेटअप भी होगा। तो इसमें जो मैंने दिखाया है, जो आपका साउथ का पार्ट है, ये आपका अपना ऑफिस ब्लॉक रहेगा। इसमें जो एंट्रेंस करनी है वो यहाँ पर ऑफिस ब्लॉक के ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में आपने एंट्रेंस करनी है। ऑनर की जो सीटिंग बनानी है वो साउथ वेस्ट में बनानी है। स्टाफ की सीटिंग जो बनानी है वो नॉर्थ में गैलरी देकर इस पार्ट में आप अपने स्टाफ की सीटिंग बना सकते हैं। इसमें आपके सेल्स वाले भी बैठेंगे, अकाउंट्स वाले भी बैठेंगे और कॉन्फ्रेंस के लिए रूम भी बनेगा और साथ में वेटिंग एरिया भी रहेगा। यहाँ पर ऑनर का कैबिन बनाना है, यहाँ पर आप कॉन्फ्रेंस रूम बनाएं, यहाँ पर आप अकाउंट्स रूम बनाएं और यहाँ पर आप अपना सेल्स वालों को बिठाएं और यहाँ पर आपका अपना वेटिंग एरिया हुआ। रिसेप्शन जो बनानी है वो रिसेप्शन आपकी अपनी यहाँ पर बनेगी और टॉयलेट आपने बनानी है तो वो टॉयलेट आप यहाँ पर बना सकते हैं। इसी में आपने अपना फर्स्ट फ्लोर बनाना है तो यहाँ पर साउथ ईस्ट कॉर्नर की ओर आप स्टेयर्स बना सकते हैं। अंदर के अंदर आपका ऑफिस ब्लॉक की स्टेयर्स ऊपर चली जाएगी। आपके यहाँ वेंडर से माल आता है तो वो माल आपने कहाँ रखना है, वो माल आपने, ये एक और येलो कलर का ब्लॉक है, इसमें वेंडर से जो माल आता है वो माल आप अपना यहाँ पर रख सकते हैं। जो भी वेंडर माल लेके आता है यहाँ पर आप एंट्रेंस दें, यहाँ से आपका माल इन और आउट होगा। आपके यहाँ लंबी लंबी रोड्स आती है, एमएस की रोड्स आती है, अलग अलग क्वालिटी की रोड्स आती है, वो भी रखी जाती है। वो रोड्स आपने यहाँ पर इस जोन में, यहाँ पर आपके रोड्स के रैक लग जाएंगे, जो आपका रॉ मटेरियल आता है उसके रैक लगेंगे। यहाँ पर आप अपना रॉ मटेरियल रख सकते हैं। आपने अपने यहाँ पर सीएनसी मशीनें कहाँ लगानी है, क्योंकि सीएनसी मशीनें एक नहीं बहुत सारी लगती है और ऑटो पार्ट्स बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। सीएनसी मशीनें आपने सबसे पहले तो साउथ वेस्ट में पहली मशीन जो रखनी है वो आपने साउथ वेस्ट में रखनी है। दूसरी मशीन आपने यहाँ पर रखनी है साउथ के भाग में ही, यानी जो अपना हॉल है उसके साउथ के भाग में ही आपने पहली मशीन, दूसरी मशीन, तीसरी मशीन, चौथी मशीन, इस प्रकार से आपने अपनी मशीनें रखनी है। फिर उसके बाद आप वेस्ट की दीवार के साथ अपनी सीएनसी मशीनें जितनी भी बढ़ाना चाहे उतनी बढ़ा सकते हैं। आपके पास काम अच्छा आएगा तो इस प्रकार से आप सीएनसी मशीनें अपनी एक एक करके लगा सकते हैं, यानी साउथ से नॉर्थ की ओर ही आप अपनी सीएनसी मशीनों को लगाते चले जाए। ऐसा ना हो कि आप सीएनसी मशीन नॉर्थ से लगाकर साउथ की ओर आएंगे तो मेरा अपना मानना है कि आपकी फैक्ट्री चलने में ही नहीं आएगी। और साउथ वेस्ट से जब आप अपनी सीएनसी मशीनें लगाने शुरू करोगे, आपने दो सीएनसी मशीन लगानी है, चार लगानी है या दस लगानी है, मेरा अपना ये मानना है कि यदि इस प्रकार से आप सेटअप करते हैं तो आपका जितना भी ये एरिया है, ये एरिया पूरा का पूरा सीएनसी मशीनों से भर जाएगा और आपके पास भरपूर काम आएगा। आपको अपने यहाँ पर जो एंट्रेंस बनानी है, वो एंट्रेंस एक तो आपकी अपनी ईस्ट सेंटर से होगी, एक एंट्रेंस आपकी नॉर्थ सेंटर से और एक एंट्रेंस आपने ईस्ट नॉर्थ ईस्ट से यहाँ से भी ज़रूर करनी है। ये अगर एंट्रेंस आपकी बन जाती है तो ये मान के चलिए आपकी फैक्ट्री बहुत बढ़िया चलने लगेगी। जब माल सीएनसी मशीन से तैयार होता है, इनके साथ कुछ हेक्सा मशीनें भी लगती हैं जो कि माल को काटती है। वो मशीन आप इस प्रकार से यहाँ पर लगा सकते हैं। इस प्रकार से आप अपनी हेक्सा मशीन का हो, बैंक्सा मशीन का हो, इस प्रकार से वो मशीनें आपकी अपनी यहाँ पर लग जाएगी। आपके यहाँ ड्रिल मशीन भी लगती है, छोटी छोटी ड्रिल मशीन लगती है, वो आप ड्रिल मशीन आप अपनी ईस्ट की दीवार के साथ भी लगा सकते हैं। और आपके पास स्पेस बचता है तो आप यहाँ पर भी मशीनों का सेटअप कर सकते हैं। आपको अपने यहाँ पर सुपरवाइज़र के लिए रूम बनाना है तो सुपरवाइज़र के लिए रूम आप ईस्ट में, पूर्व दिशा में यहाँ पर सुपरवाइज़र के लिए रूम बना सकते हैं। जो माल आपका मशीनों से तैयार होता है उसको चेक किया जाता है और फिर पैक किया जाता है। वो आपने कहाँ करना है, जो आपका अपना ये एरिया है, इसमें वेस्ट की दीवार के साथ आपका मैनेजर का रूम बनेगा और यहाँ पर आपकी अपनी टेबल्स लग जाएंगी जिस पर आपका अपना स्टाफ बैठकर माल को चेक करेगा। कुछ माल नीचे ही चेक करते हैं फर्श के ऊपर बैठकर, कुछ माल टेबल के ऊपर लगाकर भी चेक करते हैं। तो जैसा स्पेस आपके पास है यहाँ पर आपका माल की चेकिंग होती है। माल चेक होने के बाद उसको, उस माल को पेटियों में पैक किया जाता है। पेटियों में वो माल पैक करने के बाद कहाँ पर रखना है, यानी तैयार माल, फिनिश गुड एफ जी, वो आपने अपने यहाँ पर नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में इस जोन में आपने अपना तैयार माल रखना है। जो आपका तैयार माल यहाँ रखा जाएगा उसकी आउटपुट कोशिश करें कि आप यहाँ से निकालें। यहाँ से यदि आप अपने माल की आउटपुट निकालते हैं तो आपको कभी भी पैसे से संबंधित दिक्कत नहीं आएगी, आपकी क्वालिटी हमेशा बढ़िया रहेगी और हमेशा ही आपका प्रोडक्ट डिमांड में रहेगा। ये काम आपने हर हालत में करना है। अब इसी के साथ जो सीएनसी मशीन है जिसमें प्रोडक्ट बनता है, ऑटो पार्ट्स बनते हैं, उसका बुरादा भी निकलता है। वो बुरादा आपने कहाँ रखना है? वो बुरादा आप नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में इस जोन में भी आप रख सकते हैं। यहाँ पर आप अपना वेस्ट बुरादा रखें, क्योंकि जो वो स्क्रैप होती है वो इकट्ठी की जाती है। जब एक टन की, दो टन की, तीन टन की हो जाती है तो गाड़ी बुलाकर उस स्क्रैप को उठवा दिया जाता है। तो यहाँ पर आप अपना स्क्रैप रूम बनाएं। आपको काम बहुत बढ़िया चाहिए तो आपने ध्यान रखना है साउथ वेस्ट कॉर्नर से नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर फर्श की ढलान करनी चाहिए। पानी के अंडरग्राउंड टैंक नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में ज़रूर बनाने चाहिए। जो आपका अपना साउथ का भाग है, दक्षिण दिशा का भाग है, इस हिस्से को हमेशा ही नॉर्थ के हिस्से से यानी उत्तर दिशा से हमेशा ही ऊंचा रखना चाहिए। मशीनों का सेटअप साउथ से लगाते हुए नॉर्थ की ओर चले या वेस्ट से लगाते हुए ईस्ट की ओर चले तो आपकी फैक्ट्री हमेशा ही बढ़िया चलेगी। गलती से किसी कारण से यदि आप नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में मशीनें लगा देते हैं तो ये मान के चलिएगा कि आपकी जो सेल है वो धीरे धीरे करके कम होती चली जाएगी। आप इस प्रकार से सेटअप लगाते हैं और आपका काम बढ़ता चला जाता है। आप एक के बाद एक सीएनसी मशीन लाकर लगाते हैं, तब भी आपने हमेशा ध्यान रखना है जो नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर है, इस कॉर्नर में आपने कोई भी मशीन नहीं लगानी है। यदि आप ऐसा करेंगे तो आपकी फैक्ट्री हमेशा बढ़िया चलती रहेगी। यदि गलती से आप नॉर्थ ईस्ट में कोई मशीन लाकर लगा देते हैं तो मेरा अपना मानना है कि आपको तकलीफ आनी शुरू हो जाएगी। आपकी फैक्ट्री बहुत बढ़िया चल रही थी और पता चला कि धीरे धीरे करके काम आपका स्लो होता चला गया, तो आप नोटिस करें कहीं आपने अपनी फैक्ट्री के नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में कोई मशीन लाकर तो नहीं रखी है। यदि कोई मशीन लाकर रखी है तो ये मान के चलिएगा आपका काम धीरे धीरे करके स्लो होता चला जाएगा और आपकी फैक्ट्री एक स्टेज पर बंद होने की कगार पर आकर खड़ी हो जाएगी। इसमें एक बात और बताना चाहूँगा, आपको अपने यहाँ पर लेबर की टॉयलेट कहाँ बनानी है। लेबर की टॉयलेट आपने नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट जोन में, इस जोन में आपने अपने यहाँ लेबर्स की टॉयलेट बनानी है। जो ऑफिस ब्लॉक है इसमें ऑनर की और स्टाफ की टॉयलेट बन जाएगी। छत के ऊपर आपका हमेशा ही साउथ का हिस्सा ऊंचा होना चाहिए। इसी के साथ जो आपकी ईस्ट की दीवार है, जो आपकी अपनी नॉर्थ की दीवार है, क्योंकि आपका ऑटो पार्ट्स का काम है, आपके यहाँ जो लोहे के कैरेट होते हैं उसके अंदर माल भरा जाता है, वो माल यदि आप नॉर्थ में नॉर्थ की दीवार के साथ या ईस्ट की दीवार के साथ लगा देते हैं तो भी काम धीरे धीरे करके स्लो होना शुरू हो जाता है। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप नोटिस कीजिएगा, यदि ईस्ट की दीवार के साथ या नॉर्थ की दीवार के साथ आपका कोई सामान लगा हुआ है, माल लगा हुआ है, तो उस माल को वहाँ से हटाएंगे तो आपकी फैक्ट्री स्मूथ होनी शुरू हो जाएगी, वर्किंग अच्छी होनी शुरू हो जाएगी और आपको प्रॉफिट देना शुरू कर देगी। आप अपनी नई फैक्ट्री लगाने जा रहे हैं या आपकी अपनी फैक्ट्री अच्छी नहीं चल रही या आप अपनी फैक्ट्री को रेनोवेट करने जा रहे हैं तो आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए भी इन्वाइट कर सकते हैं। आप अपना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आपका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।